EXAM हंटर से जुड़ने के लिए उसके टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना बहुत ही ज़रूरी है। वहाँ पर सारे आपको paid test, daily answer writing program, prelims का टेस्ट, साथ ही साथ क्विज वगैरह, फ्री पीडीएफ सब आपको इस टेलीग्राम चैनल पर अवेलेबल है। आपको क्या करना होगा कि आपको जाकर टेलीग्राम पर सर्च करना होगा बीपीएससी EXAM हंटर, या यूट्यूब के हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक मिलेगा, इसको आप ज्वाइन करके इसका लाभ उठा सकते हैं।
Hello everyone, welcome to Exam Hunter. So दोस्तों, EXAM हंटर में आपका स्वागत है और ये इंपॉर्टेंट न्यूज़ सीरीज़ का श्रृंखला दो है और इससे पहले एक वीडियो आ गया है, वीडियो नंबर सेकेंड है। इसमें हम लोग देखेंगे कि जो इम्पोर्टेंट न्यूज़ है जो बहुत ही हाईलाइटेड रहा है और आपके EXAM के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है, कोई भी EXAM हो, ठीक है। तो आज हम पढ़ेंगे Election commission of India के, के बारे में कि ये न्यूज़ में है क्यों, ठीक है। तो आ, आपको पता होगा कि हाल में ही आ, Supreme Court का Judgement आया था इसके रिगार्डिंग, उसको हम लोग देखेंगे। और एक कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच ने Judgement दिया था, ठीक है ना। और इसमें जो अब देखो यहाँ पर एक सवाल आता है कि कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच में कितने एटलीस्ट जो मिनिमम कितने जज होते हैं जो प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है दोस्तों, तो है पाँच। तो ये प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है कि अगर पूछा जाए कि मिनिमम कितने कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच में जज होने चाहिए तो हो गया, हो जाएगा पाँच, ठीक है। तो इनका एक डिसीजन आया है, इनका एक Judgement आया है और सारे पांचों जज इसमें एग्री किए हैं। एग्री क्या क्यों किए हैं? तो Election कमीशन के appointment के इशू को लेकर, ठीक है। और उन्होंने बताया है कि पहले क्या होता था appointment, Election commission of India appoint किए जाते हैं प्रेसिडेंट ऑफ प्रेसिडेंट के थ्रू, और अदर जो Election कमीशन होते हैं, कमिश्नर होते हैं, चीफ Election कमिश्नर के अलावा अदर दो जो होते हैं उनको भी अपॉइंट कौन करता है? राष्ट्रपति करता है, ठीक है। और इसका जो हिंदी वर्जन है ना दोस्तों, वो आपको नीचे मिलेगा, यहाँ पर मिलेगा, और इसका ये पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा, टेलीग्राम पर आप ज्वाइन कर लीजिएगा तो पता लग जाएगा, ठीक है। तो बात यहाँ पर है कि इसको अपॉइंट कौन करता है? प्रेसिडेंट। जो अभी जो चलते आ रहा है जो प्रोसेस, उसमें प्रेसिडेंट अपॉइंट करता है, लेकिन डिस्क्रिप्शन जो होता है ना वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का होता है। मतलब जो हमारी जो सरकार है, बीजेपी की सरकार है, वो डिसाइड करेगी कि किसको बनना है और वो रिकमेंडेशन किसको भेजेगी? प्रेसिडेंट को, ठीक है। फिर प्रेसिडेंट उसको अपॉइंट करेगा। तो इससे लेकर है ना बहुत सारे बवाल भी हुए थे, बहुत सारे मुद्दे मतलब डिस्प्यूट में आए थे। कुछ एग्जाम्पल देखिए हाल में ही कि एक कर्नाटका का जो Election हुआ था दो, दो तीन साल पहले, तो उसमें था कि Election होने से पहले क्या करता है chief Election commission of India, क्या करता है कि अनाउंसमेंट करता है कि भाई इस तारीख को Election होगा। लेकिन उसके अनाउंसमेंट जो Election डेट को अनाउंसमेंट करने से पहले ही जो बीजेपी के जो प्रवक्ता है, स्पोक पर्सन है, उन्होंने अनाउंस कर दिया कि इस तारीख को Election होने वाला है। तो कहीं ना कहीं एक बायसनेस हो जाता है। और कोई भी एक एडमिनिस्ट्रेशन है या कोई I, I S, I P S officer है, जो सब कोई चाहता है कि हम चीफ Election कमीशन कमिश्नर बने, तो और उसके लिए अपॉइंट कौन करता है, गवर्नमेंट करता है। तो कहीं ना कहीं जो हमारा जो डेमोक्रेसी है उसको इफेक्ट करता है, बायसनेस आ जाएगा और जो इनका डिसीजन होगा वो फेवर में होगा। बहुत सारे आप ऐसे देखे होंगे इलेक्शन, इलेक्शन के दौरान हेट स्पीच होता है, मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट का वायलेशन होता है, तो जो Election commission of India वो लोग कुछ करते नहीं है। तो कहीं ना कहीं क्या डर लगा रहता है कि भाई हम अपॉइंट हुए हैं तो गवर्नमेंट ने मुझे अपॉइंट किया है और इनका हिडन का क्या मुद्दे हैं, हिडन हिडन में क्या इन लोगों की आपस में चर्चा हुई थी उसके लेकर, तो कहीं ना कहीं जो डेमोक्रेसी का जो क्या बोलते हैं कि जो डेमोक्रेटिक सिस्टम है हमारा और हमारा जो ट्रांसपेरेंसी है इलेक्शन को लेके वो अंडरमाइन होता है कहीं ना कहीं, ठीक है। तो क्या हुआ है कि इसी मुद्दे को देखते हुए Supreme Court का एक जजमेंट आया है, कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच ने जजमेंट किया है और सबसे बड़ी बात क्या है कि जो पाँच मेंबर थे पाँचों एग्री कर गए हैं इसको, ठीक है। और बोला है Supreme Court ने क्या बोला है कि अब Election कमीशन का जो अपॉइंटमेंट होगा उसका जो नाम हम फॉरवर्ड करते हैं, चीफ Election कमीशन का जो नाम जो फॉरवर्ड करते हैं प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के लिए, प्रेसिडेंट के लिए, राष्ट्रपति के लिए, तो सिर्फ गवर्नमेंट नहीं करेगी, उसके लिए एक मेम, एक टीम बनाया जाएगा, एक कमेटी बनाया जाएगा। कमेटी में कौन-कौन होगा उसको ध्यान रखिएगा। कमेटी में प्राइम मिनिस्टर होगा हमारे प्रधानमंत्री, लीडर ऑफ अपोजिशन होगा लोकसभा का, और चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होंगे, ठीक है। तो ये तीनों क्या करेंगे कि पिक करेंगे, बंदे को चूज करेंगे कि कौन चीफ इलेक्शन कमिश्नर होना चाहिए, इलेक्शन कमिश्नर कौन होना चाहिए, और उसको क्या करेंगे, रिकमेंड करेंगे प्रेसिडेंट को कि आप इसको क्या कीजिए, आप कि इलेक्ट कीजिए। तो इससे क्या होगा कि जो होता है ना कि अपना आदमी को हम लगा दिए, अपने आदमी को अपॉइंट कर दिए कि इसका कोई भी डिसीजन होगा मेरे फेवर में होगा, वो सब अब नहीं होगा। तो मेरे हिसाब से बहुत ही अच्छा जजमेंट है। आप डिसीजन, आप बताइए कमेंट करके कि आपको ये डिसीजन Supreme Court का कैसे लगा, इसका क्या-क्या फ़ायदे होने वाले हैं, ठीक है। पहले क्या-क्या मुद्दे थे, जैसे एक आपको Election कमीशन हमेशा डिस्प्यूट में रहा है ईवीएम को लेके, ईवीएम को लेके बहुत सारे जो अपोजिशन है उन्होंने टारगेट किया है कि टेम्पर हो जाता है ईवीएम। उसके अलावा बंगाल जो इलेक्शन था कोरोना के समय में, Supreme Court भी लाता रहा था इसको Election commission of India को कि you are one of the reason जिसके कारण क्या हुआ है कि महामारी फैला है। तो ये Supreme Court का जजमेंट है कि अब जो भी इलेक्शन कमिश्नर है या चीफ इलेक्शन कमीशन है उसका अपॉइंटमेंट जो होगा वो एक कमेटी गठन करेगी, कमेटी नेम फॉरवर्ड करेगी। उस कमेटी में कौन रहेगा, हमारे प्रधानमंत्री, लीडर ऑफ अपोजिशन जो लोकसभा के जो लीडर ऑफ अपोजिशन जनरली अभी जो कांग्रेस के हैं वो, और साथ ही साथ चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, ये तीनों मिलके पिक करेगा और इनको भेजा जाएगा। और देखो अब ये सिर्फ इसके लिए नहीं है, इलेक्शन कमीशन के लिए नहीं है, ये भी बोला है कि जो सीबीआई जो है, जो काफ़ी ये भी डिस्प्यूट में रहता है, काफ़ी न्यूज़ में रहता है, central bureau of investigation investigation, इनके जो प्रोसेस है सिलेक्शन का उसको भी यही करेगा, यही हाई पावर कमेटी ही करेगा। तो यहाँ तक क्लियर हो गया, ठीक है। तो अब हम देखते हैं अब हम देखते हैं कि थोड़ा बहुत चीफ Election कमीशन या Election commission of India के बारे में जो हमारे संविधान में दो मेंशन है और हमारे पीटी के लिए, प्रीलिम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है। तो अगर आप देखोगे तो आर्टिकल 324 से लेके आर्टिकल 329 में डील किया गया है Election commission of India को और हमारे संविधान के पार्ट 15 में, ठीक है, पार्ट 15 में। और इसका जो नोडल मिनिस्ट्री है वो है ministry of law and justice, ठीक है। और इसका जो गठन हुआ था, एस्टेब्लिश हुआ था 25 जनवरी 1950 को, ठीक है। तो जो जो मैं फैक्ट बता रहा हूँ ना, ये क्वेश्चंस प्रीलिम्स इंपॉर्ट प्रीलिम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। और हर साल हम 15 जनवरी को क्या मनाते हैं, नेशनल वोटर्स डे, ठीक है। अब आर्टिकल हम 324 को अगर देखते हैं दोस्तों तो उसमें लिखा गया है कि there should be election commission of India formation, उसका बताया है, लेकिन कितना नंबर होगा, कितने नंबर होगा वो नहीं बताया गया था, ठीक है। तो अगर आप देखोगे तो जो हमारा दो देश आज़ाद हुआ था और 1950 में Election commission of India का गठन हुआ था और उन्नीस सौ इक्यावन में क्या हुआ, पहला चुनाव हुआ था। तो उस समय सिर्फ एक ही था, एक ही चीफ Election कमिश्नर था और पूरे इंडिया को संभालना एक बंदे के लिए is very difficult, बहुत डिफिकल्ट हो जाता था। तो ये प्रोसेस आगे चलते गया और उन्नीस सौ नवासी में ये सिंगल मेंबर बॉडी को एक्सपेंड किया गया, ठीक है। उसके बाद फिर से नब्बे में फिर से कम किया गया, वन आ गया, फिर तिरानवे में फिर से बढ़ा गया। मतलब ओवरऑल देखा जाए तो उन्नीस सौ नवासी में ये जो मेंबर सिंगल मेंबर बॉडी था उसको चेंज करके तीन मेंबर बॉडी बना दिया गया। मतलब एक हो जाएगा आपका चीफ Election कमिश्नर और दो हो जाएगा इनको असिस्ट करने के लिए कौन, Election कमिश्नर, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब देखो अब क्या है कि जो चीफ Election कमीशन कमिश्नर है, चीफ है और अदर जो दो है, टोटल तीन हो गए, उनका जो पावर्स, जो सैलरी, ये सब जो डिसाइड कैसे डिसाइड होगा, ऐसे कि जो Supreme Court के जज को मिलता है ना वही सेम होगा, ठीक है। और इनका जो हटाने का जो प्रोसेस है, चीफ Election कमिश्नर को अगर हटाने का, रिमूवल का जो प्रोसेस है, प्रोसेस है वो सिमिलर है, सिमिलर है जिस तरह से हम Supreme Court के जज को हटाते हैं, ठीक है ना। यहाँ तक क्लियर हो गया। लेकिन, लेकिन क्या है कि जो अदर जो दो मेंबर है जो बाद में ऐड किया गया Election कमिश्नर को, उसको प्रेसिडेंट हटा सकता है on the recommendation of chief election commissioner. मतलब अगर चीफ Election कमिश्नर बोलेगा कि भाई जो Election कमिश्नर है इनको हटा दो, रिकमेंडेशन देगा, तो प्रेसिडेंट उनको क्या कर सकता है, उसको हटा दे, हटा सकता है, ठीक है। और सबसे बड़ी बात क्या है कि जो इलेक्शन कॉन्स्टिट्यूशन में हमारे संविधान में कहीं भी नहीं क्वालिफिकेशन डिसाइड किया गया है Election कमीशन, कमीशन का, कि कोई भी अगर चीफ Election कमिश्नर बनता है या Election कमिश्नर बनता है तो उसका कोई क्वालिफिकेशन होना चाहिए, ऐसा कुछ नहीं है। तो that is very important for the PT exam, ठीक है। और क्या है कि अब सबसे बड़ा जो डिस्प्यूट वाला जो मुद्दा है, जो, जिस सबसे बड़ा जो बायसनेस इसी के कारण होता है कि इनको अगर आप चीफ Election कमिश्नर बन जाते हैं तो आपको रिटायरमेंट के बाद भी आपको गवर्नमेंट के कोई भी ऑफिस आप क्या कर सकते हैं, ले सकते हैं, कोई ऐसा मना नहीं है। जिसके कारण क्या होता है कि बायसनेस आ जाता है कि हम गवर्नमेंट के फेवर में देंगे जजमेंट, गवर्नमेंट के फेवर में हम काम करेंगे तो हो सकता है कि हम रिटायर कर लें तो हमें कुछ और पद मिल जाए, ठीक है। तो the constitution has not debarred the retiring election commission from any further appointment by the government, ठीक है। अब देखो इनके जो एक्सपेंडिचर होते हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव जो एक्सपेंडिचर होते हैं, that is voted expenditure, not charge from the consolidated fund of India, ठीक है। और 326 आर्टिकल क्या बोलता है, यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज, ये भी इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चंस आ सकता है प्रीलिम्स में, खासकर जो वन लाइनर जो एग्जाम्स होते हैं या पीसीएस के एग्जाम होते हैं उसका। और हमेशा ध्यान रखिएगा कि जब भी Election कमीशन आप पढ़ोगे पढ़ोगे तो वे फॉरवर्ड में हमेशा एक नाम जरूर सुने होंगे, टी एन सेशन का, ठीक है ना। और हमेशा ये बोला भी जाता है कि इलेक्शन कमिश्नर कैसा होना चाहिए, चीफ इलेक्शन कमिश्नर कैसा होना चाहिए, टी एन सेशन जैसा होना चाहिए। ये हमारे दसवें चीफ, चीफ इलेक्शन कमिश्नर थे और इनका जो टेन्योर था 1990 से 96 तक। और इन्होंने क्या किया ना कि बहुत ही मतलब अच्छा प्रैक्टिस किया था इलेक्शन, जो जितने भी माल प्रैक्टिसेस हो रहे हैं, मसल्स पावर, बिहार में तो होता था कि वोट बूथे लूट लिया, ये सब, तो इसको क्लीन करने का बहुत ही शानदार प्रोसेस इसने अपनाया था जिससे फ्री एंड फेयर इलेक्शंस हो सके, और इसी को बोला जाता है सेशन इफेक्ट, ठीक है। और इसको थोड़ा बहुत अगर आप टाइम मिले तो आप रिसर्च करके थोड़ा पढ़िएगा। तो लालू जो यादव थे उस समय बिहार के जो उस समय सीएम थे, उनको ये काफ़ी परेशान किया था, काफ़ी परेशान किया था टी एन सेशन, ठीक है। तो आपको बताइए, कमेंट करके बताइए कि ये जजमेंट जो Supreme Court को आया है वो फ़ायदा होगा कि नहीं, कितने फ़ायदा होगा, कुछ पॉजिटिव पॉइंट निकालिए कि कितने फ़ायदा होगा। और ये भी बताइए कि ये तो सही है, दूसरे जो कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है उसको क्लीन करने के लिए Supreme Court तो अच्छा रोल निभा रहा है, लेकिन अपना कब करेगा, अपना जो उनका जो इलेक्शन, उनका जो अपॉइंटमेंट का प्रोसेस होता है उनमें कब ये सुधार लाएंगे, जो खुद जज अपने जज जज को ही अपॉइंट करता है उसमें कैसे लाएंगे, ठीक है। तो I hope यहाँ तक क्लियर हो गया होगा। ये एक इसका जो भी हिंदी है ये यहाँ पर ऑलरेडी मेंशन किया गया है, इसको आपको क्या होगा, आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा। I hope ये वीडियो अच्छा लगा होगा। चैनल को देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो।